हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग Jyotiba Phule के बारे में बात करेंगे, जिन्होंने अपना पूरा जीवन अनटचेबिलिटी को इरेडिकेट करने और सभी क्लासेस के लोगों के ह्यूमन राइट्स को एम्फसाइज करने में लगा दिया। आगे चल के डॉक्टर बी आर अंबेडकर जी के लिए भी ये इंस्पिरेशन रहे। अंबेडकर जी ने भी Jyotiba Phule को अपना गुरु माना। Jyotiba Phule का जन्म 1827 में महाराष्ट्र के सतारा में हुआ था। इनका एक्चुअल नाम था ज्योतिबा गोरे और ये माली कास्ट को बिलोंग करते थे। इस कास्ट के लोगों से एक्सपेक्टेड होता था कि वो गार्डनिंग और वेजिटेबल फार्मिंग जैसे कामों को करें। इनके परिवार के कई लोग पेशवाओं के यहाँ पे फूल माली का काम किया करते थे और इसीलिए उन्हें फूले कहा जाता था। और यही कारण था कि ज्योतिबा गोरे को भी Jyotiba Phule के नाम से जाना गया। कास्ट बेस्ड रेस्ट्रिक्शंस के कारण बचपन में इनकी पढ़ाई सिर्फ प्राइमरी एजुकेशन तक हुई, बट क्रिश्चियन मिशनरीज के इन्फ्लुएंस में इनके पिता ने इनकी आगे की education Scottish mission high school में कराई। बुक्स पढ़ना इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद था और इसी हॉबी के चलते ये एक ऐसी बुक के संपर्क में आए जिसने इनका पूरा जीवन बदल दिया। इस बुक का नाम था राइट्स ऑफ मैन। इस बुक को थॉमस पेन ने लिखा था। इस बुक ने इन्हें बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस किया और इनके अंदर सोशल जस्टिस की भावना को बहुत ज़्यादा प्रगाढ़ कर दिया। इस बुक में ये पूरी तरह से डूब गए थे और जब इन्होंने अपने आसपास देखा तो इन्होंने देखा कि इंडियन सोसाइटी में लोअर कास्ट और विमेन को सदियों से सोशल जस्टिस से डिप्राइव किया गया है। इन्होंने रियलाइज़ किया कि अगर दलितों और विमेन को सोशल जस्टिस दिलाना है तो उन्हें समाज में इमेंसिपेट करना ज़रूरी है, यानी सामाजिक रेस्ट्रिक्शन से उन्हें आज़ाद कराना होगा। बट ये काम इतना आसान नहीं था और ये सिर्फ एक प्रकार से किया जा सकता था और वो तरीका था दलितों और वुमेन को एजुकेट करके, यानी education is the key to social justice. और इस मिशन में सावित्रीबाई फुले, जो कि इनकी वाइफ थी, उन्होंने भी इन्हें ज्वाइन कर लिया। Jyotiba Phule और सावित्रीबाई फुले दोनों ने समाज के ऑर्थोडॉक्स विचारों वाले लोगों से लड़ते हुए समाज में गर्ल एजुकेशन को प्रमोट करने के लिए पुणे में एक गर्ल्स स्कूल की शुरुआत की और कास्ट सिस्टम के खिलाफ अपनी मुहिम को और तेज़ करने के लिए Jyotiba Phule ने कई बुक्स लिखी, जिनमें सबसे फेमस है गुलामगिरी। गुलामगिरी इन्होंने मराठी में लिखी थी और इस बुक में इन्होंने कास्ट सिस्टम की धज्जियां उड़ा दी थी। ये बुक ज्योतिबा और इन्हीं की बुक के कैरेक्टर ढोंडीबा के बीच बातचीत और डायलॉग्स को दर्शाती है। इसमें 16 एसेज और 4 पोएटिक कंपोजिशंस भी हैं। इस बुक में इन्होंने प्रसिद्ध माइथोलॉजिकल कहानियों को लॉजिक और तर्क के ज़रिए यूजलेस डिक्लेयर कर दिया था। इसमें एक माइथोलॉजिकल कहानी जिसमें वामन देव राजा बलि से उसकी सारी संपत्ति ले लेते हैं। इसमें इन्होंने राजा बलि को शूद्रों का राजा बताया और वामन देव को एक क्रूअल और चालाक ब्राह्मण, जिसने चालाकी से राजा बलि को हराया था। और उसके बाद ब्राह्मण, जो कि एक डिफरेंट रेस है, उसने भारत के नेटिव्स यानी शूद्रों पर अत्याचार करने शुरू कर दिए। इसीलिए Jyotiba Phule राजा राम की अपेक्षा राजा बाली को अपना पूर्वज मानते हैं और कास्ट सिस्टम के कंप्लीट अबोलिशन की बात करते हैं।
इसके अलावा Jyotiba Phule ने एक और फेमस बुक लिखी थी जिसका नाम था सार्वजनिक सत्य धर्म। इस बुक में इन्होंने 30 आर्टिकल्स लिखे हैं जिसमें इन्होंने समझाया है कि कैसे सभी धर्म, कास्ट, रेस एक फैमिली की तरह साथ में रह सकते हैं, जिसका आधार ह्यूमन राइट्स पर बेस्ड होगा। इस बुक में इन्होंने इस तरह के समाज को बनाने और उसमें रहने के लिए किस तरह का सोशल और इंटेलेक्चुअल एटीट्यूड चाहिए वो भी मेंशन किया है। इसके अलावा इन्होंने एक समाज की भी स्थापना की है जिसका नाम था सत्य शोधक समाज, यानी ट्रुथ सीकर सोसाइटी। ये एक ऐसी सोसाइटी थी जिसका एम था कि महाराष्ट्र के लोअर कास्ट को भी बराबरी के सोशल और इकोनॉमिक बेनिफिट्स मिले और वो भी सर उठाकर जी सकें। इस समाज ने डिप्रेस क्लास को ब्राह्मण समाज के अत्याचारों के खिलाफ एकजुट किया। ज्योतिबा ने इन लोगों को इस तरह से तैयार किया कि इन्हीं बैकवर्ड क्लासेस के लोगों के बीच से इस समाज की लीडरशिप उभरी। चलिए अब Jyotiba Phule की लाइफ इवेंट्स की टाइमलाइन पर नज़र डालते हैं। Jyotiba Phule का जन्म 1827 में हुआ और इनकी डेथ 1890 में हुई। इनके जीवन का टर्निंग पॉइंट वो था जब 1848 में इन्होंने थॉमस पेन की बुक राइट्स ऑफ मैन को पढ़ा, क्योंकि इसी के बाद इन्होंने विमेन और दलितों के इमेंसिपेशन और सोशल जस्टिस के लिए काम करना शुरू किया। इससे पहले इन्होंने 1847 में ही अपनी पढ़ाई पूरी की थी और पढ़ाई पूरी करने से पहले ही इनकी शादी हो चुकी थी। ये एक चाइल्ड मैरिज थी और उस समय इनकी उम्र सिर्फ 13 इयर्स थी। जिस साल ये राइट ऑफ मैन बुक के संपर्क में आए, उसी साल इन्होंने पुणे में गर्ल्स स्कूल स्टार्ट कर दिया था। इस स्कूल को शुरू करने में इनकी वाइफ सावित्रीबाई का भी एक महत्वपूर्ण योगदान था। 1854 में इन्होंने होम ऑफ विडोज़ की शुरुआत की और 1872 में इनकी बुक गुलामगिरी पब्लिश हुई, जिसमें इन्होंने कास्ट सिस्टम की धज्जियां उड़ा दी थी। और इसके अगले ही साल इन्होंने सत्यशोधक समाज को भी फाउंड किया, जिसका मतलब था ट्रुथ सीकर सोसाइटी, और जिसका एम था लोअर कास्ट को समाज में इक्वालिटी का दर्जा दिलाना, ताकि वो भी समाज में सर उठा के जी सकें। इनकी डेथ के अगले ही साल इनकी बुक सार्वजनिक सत्यधर्म पब्लिश हुई, जिसमें इन्होंने एक ऐसे समाज की कल्पना की जहां पर सब बराबर हैं, जिस समाज का आधार ह्यूमन राइट्स पर बेस्ड है। Jyotiba Phule को उनके कंट्रीब्यूशन के लिए महात्मा की उपाधि दी गई। Jyotiba Phule और सावित्रीबाई फूले की कोई संतान नहीं थी, इसीलिए इन्होंने जिस होम ऑफ विडोज़ की शुरुआत की थी उसी की एक ब्राह्मण विडो के बच्चे को गोद ले लिया था, जिसका नाम था यशवंत फूले। तो ये थी डिटेल्स Jyotiba Phule के बारे में। इंडिया की हिस्ट्री और INDIAN POLITY को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you for watching and supporting Bookstawa.